आज मैं मालोनी स्टाइल में मच्ची कसालन बनाने जारी हूँ तो चलिए बनाना शुरू करते यहां पर मैंने कान चीके मच्ची लिएू इसको खजुरा भी बोलते हैं यहां पर बंबे में जादत मुझे पता नहीं है खजुरा ही बोलते है इसको यहया इसको इसमे कि प्षबास को कोकने सालन करते देन कowing को आके पर यां चाहिक सम्च्च जेरंगे antis में वियरांग हो पा इसको भी मैंने भिगो दी हूँ एक घंटा पे ले और मिर्ची को मैंने रात में भिगो दी थी आच्छे से फूप जाती है और पिसने में भी आसानी होती है इसके मैं रात में भिगो दी हूँ यह तीन चार मिर्ची है और एक टमाटर को इसको कट करके लिए हूँ अधे नाजरेल की चून है यह और एक अधा प्यास है इसको भी कट करके लिए हूँ दस पंदरा मैंने लसन के कलिया लिए हूँ अधा चमच और दो चमच बड़े ओले अधा चमच हल्दी आरी चीजों को एक मिक्सर में दाल के इसको अच्छा सा पेस बना के लिए ना है सब चीजों को अच्छा सा बारिक पेस बना के लिए हूँ इसको मैंने बारीक पीस के लिए देख सकते हैं जबर्दस मसाला बन गया है मच्छी का सालन के लिए रिख्ची लिए इसमें टेल आट कीओं दो चमत बड़े इसमें में लसन आट करूँगी एक ऐसे कूट के लिएम यह लसन को स्नाट साफ लेवर देती है अक्की रहती है तो साथ साथ में कडी पत्ता ब्याट करूँगी तो पोड़ा सच्पासा बूल देंगे शकी तो तो सकले हो रहा है मच्छी हो चुका है मसाला आइज करूँगी इसके अंदर तो मसालों को अच्छी से बूल लेना है तेल के अंदर साथ साथ में हल्दी पौडर बैट करूँगी मसालों को अच्छी से बूल लेंगे अच्छी का मसाल अच्छी से बूल चुका है मैं इसमें तीर पलाइट करूँगी ये बजार में मसाले की दुगन पर मिल जाते है तो चर मैंने तीर पलाइट की हो इसमें अच्छा इतना सालन बनाना है अब इसमें आडक कीज़े इसमें और थोड़ा पानी डालूः में आदा गिलास इसको एक बॉल रहने देंगे जोशाने देंगे इसको बॉयलर चुका है इसके अंदर में मच्छी एट करणी इसको अच्छे से पकाके लेना है इसको मच्छी को पकाके लेंगे साथ साथ नमक बेट करेंगे और को कमने इसको अच्छे से मिक्स करके आप तक वीडियो देखते तो लाइक करो मुझे बहुत अच्छे लगता है आपकी लाइक और कमेंड आती है है तो अच्छे से पकाके लेंगे इच्छे साथ मिनट हो गये इसको धीमियाद पे अच्छे से मैंने पकाके लिएँ जबरदस बनाएं सालन मिर्ची का सुकी मिर्ची का देख सकते है ज़रूर ट्राय करना कोई भी मच्छी ले सकते है सुर्माई की तामोसी की सर उसका सर लेने सल का सालन भोत टेस्टी बनता है बंगड़ी का भी ऐसी बनाने का मैं भी सरफ करती हूं है अब पर इसकी का शालन हने स्टायल में सर्फ की हूं आप इसको चावल की रोटी क साथ में जबर दस लेकता है तो ठ्राय किजये और मेरे चैनल पर ने तो ज़रूर सस्पेक करना लाइक करना कमेंड करना लाफी झाल झाल